प्रिदर्शकों नमस्कार हमारे जीवन में शुक के साथ साथ कुछ परिशानिया भी साथ में लगी रहती है उनमेशे कुछ परिशानियों का कारण हम श्वम होते हैं तो कुछ भाग्य जनित होता है और इन परिसानियों का दोश हम देते हैं अपने प्रारब्ध को तो आने वाले दिन आपके प्रारब्ध को बदलने का एक एशा मुहुर्थ प्रदान कर रहे हैं जिसका आपको हमेशा से इंतिजार रहता है जी हां हम बात कर रहे हैं इस परम पवित्र स्रावण मास में आने वाले नाग पंचमी की जिस दिन की गई नागों की पूजा जन्म कुणली के दो विशेश ग्रहों राहू और केतु को शांत कर दे नाग पंचमी के दिन नाग पूजन करनेशे काल सर पदोश से मुक्ति मिलती है साथ ही साथ अन्य ग्रहों के भी सहयोग प्राप्त होते हैं नाग पंचमी का तेवहा स्रावल माश के सुकल पक्ष की पंचमी को मनाया जाता है हिंदु धर्म में नागों की पूजा के साथ साथ इस पावन पर्व में विशेश पूजाएं भी की जाती है भगवान सिव की आभूशन नाग देवता की पूजा की जाती है साथ ही पूजन करने शे आध्यात्मिक शक्ति आपारधन और मनवांशित फलों के प्राप्ति होती है। ध्यान देंगे 5 बचकर सुबह 5 बचकर 14 मिनट पर जो कि अगले दिन 3 अगस्त 2022 की सुबह 5 बचकर 42 मिनट तक होगा। देंगे 5 बचकर 42 मिनट से सुबह 8 बचकर 24 मिनट तक। मुहूर्थ की अधी 2 घंटे 41 मिनट ही हैं। तो इस मुहूर्थ का द्यान रखें और विशेश नाग देवताओं की पूजा करके अश्ट नागों की पूजा करके अपने जीवन को शुक्मे बनाएं। अब बात करते हैं नाग पंचमी के पूजन की विधी की। तो दर्शकों नाग पंचमी के दिन अनन्त, वाशुके, पद्म, महापद्म, तक्छक, कुलीर, करकट, शंख, कालिया और पिंगल नाम से देवनागों की पूजा करनी चाहिए। इस दिन घर के दरवाजे पर शर्प की आठ आकृती बनानी चाहिए और हल्दी, रोली, चांवल, फूल चड़ा कर नाग देवता की पूजा करनी चाहिए। की पूजा की जाती है तो जीवन के शंगटों का नाश होता है अगर इस दिन किसी व्यक्ति को नागों के दर्शन होते हैं तो उसे बेहत शुभ माना जाता है और उसके जीवन में धन की बढ़ोत्री होती है और साथ ही साथ सरफ के काटने का डर भी दूर होता है तो मित्रो नागबंच में 2 अगस्त को है प्राता तड़के ही 4 बच कर 42 मिनट सिर्योदय के आसपास ही इसका परम पावन मोर्थ है तो जुड़ जाईए अपने काल सर्प दोस्की तिवरता को कम करने के लिए और जुड़े रहिए हमारे जोतिस के विशेश कारिक्रम जोतिस अपत के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त नमस्कार